The next question is a wire of length 50 metre, 50 metre का एक वायर है, is to be cut into two pieces, और उसको दो पीस में कट करने हैं। One piece is bent in the shape of a square and the other in the shape of a circle. मान लो कि ये एक वायर है, ठीक है, और इसका लेंथ क्या है, 50 मीटर है। इसको दो पीस में कट करना है। तो मान लो मैंने एक पीस कट करके इसका सर्कल बना दिया और एक पीस कट किया, इसका मैंने स्क्वायर बना दिया, ठीक है। इस सर्कल का रेडियस मैं आर ले लेता हूं और इसका साइड मैं डी ले लेता हूं स्क्वायर का। चारों साइड इक्वल है, स्क्वायर है, ये ध्यान रखिएगा। इसमें से एक पीस कट करके मैंने क्या बना दिया, सर्कल बना दिया, और एक पीस से हमने क्या किया कि स्क्वायर बना दिया। अब देखो इन दोनों का जो सरकमफ्रेंस, इसका जो पेरीमीटर मतलब सरकमफ्रेंस होगा और इसका जो पेरीमीटर होगा, उन दोनों का सम कितना होगा, 50 मीटर, क्योंकि ये भी 50 मीटर के वायर के पार्ट से बना है और ये भी उसके अदर पार्ट से बना है। अगर इसको मान लो टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया तो एक पार्ट से ये सर्कल बना दिया गया और एक पार्ट से स्क्वायर बना दिया गया। तो इन दोनों के पेरीमीटर का सम कितना होगा, 50 मीटर होगा। ध्यान रखिएगा, Maxima और Minima के क्वेश्चन में कम से कम वेरिएबल यूज करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं। Solution, let r metre be radius of the circle and d meter d, यहां भी मैंने मीटर गलत लिख दिया, metre be the side of a square formed by the two pieces of 50 meter wire। ठीक है, तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा कि circumference, circumference of circle plus perimeter of a square is equal to length of wire होगा। आई होप कि आपको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल, इस सर्कल का circumference 2 pi r plus perimeter square का 4 इंटू साइड होता है, मतलब four D is equal to 50 metre का ये वायर है, ठीक है। ये रिलेशन हमें मिल गया। अब हमसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में कि what should be the length of each piece so that the combined area of two is minimum. तो पहले तो हम कंबाइंड एरिया निकालेंगे। Now combined area is equal to, इसका एरिया होगा पाई आर स्क्वायर और इसका एरिया होगा डी का स्क्वायर, और यही हमारा फंक्शन होगा, ठीक है। अब देखिए यहां पे प्रॉब्लम क्या हो रही है कि यहां आर है और डी है। आप किसी एक ही वेरिएबल के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर सकते हैं। तो आप यहां से क्या कीजिए कि यहां से आप डी की वैल्यू ले लीजिए। डी की वैल्यू मैं ले लेता हूं, तो ये हो जाएगा 50 minus 2 pi r upon 4, ये डी की वैल्यू हो गई और इसको मैं इक्वेशन नंबर 1 कर देता हूं, ठीक है। और इस डी की वैल्यू को यहां मैं रिप्लेस कर देता हूं, तो area is equal to pi r square plus 50 minus 2 pi r upon 4, जो कि डी की वैल्यू है, इसका स्क्वायर, ठीक है। अब इस एरिया को हम आर के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। देखिए differentiating both side with respect to r, तो ये हो जाएगा D A upon D R is equal to pi r square का को डिफरेंशिएट करेंगे तो 2 पाई आर, और यहां देखो नीचे में 4 है तो 4 का स्क्वायर 16, तो मैं क्या कर रहा हूं वन बाई सिक्सटीन को बाहर निकाल दे रहा हूं। अब बच जाएगा ये, इसको डिफरेंशिएट करना है तो 50 का differentiation 0 minus, sorry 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 sorry, ये 50 माइनस 2 पाई आर का स्क्वायर है तो इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा, हो जाएगा 2 into fifty minus 2 pi r and again इसका डिफरेंशिएशन, तो ये हो जाएगा आपका माइनस टू पाई। डिफरेंशिएशन में आई होप कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो ये हो गया D A upon D R is equal to 2 pi r plus one by sixteen और यहां पे क्या कर रहा हूं मैं कि ये हो गया टू टू जा फोर माइनस फोर, और इसमें से भी एक टू कॉमन निकाल दे रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, इसमें से भी मैं टू कॉमन निकाल रहा हूं, तो टू टू जा फोर, टू जा एट, ठीक है। तो ये हो गया आपका माइनस एट पाई इंटू, इसमें से टू कॉमन निकल चुका है तो ये twenty five minus pi r होगा, ठीक है। इससे ये कैंसिल हो गया, तो ये बच गया हमारा D A upon D R is equal to two pi r plus one by two into यहां पे माइनस पाई है, तो इसको क्या करो, यहां पे कर देता हूं मैं और यहां पे माइनस लगा देता हूं, ये माइनस पाई बाई टू हो गया, सिंप्लीफाई करके ये माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया and twenty five minus pi r, ये हो गया हमारा डिफरेंशिएशन। अब आपको पता है कि यहां से r की वैल्यू निकालने के लिए हमें फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव को इज इक्वल टू जीरो करना पड़ेगा। दूसरी चीज है, ये क्लियरली विजिबल है कि यहां पे एक ही पॉइंट आएगा चूंकि ये लीनियर इक्वेशन है, ठीक है। तो अब मैं यहां बनाता हूं क्वेश्चन को, यहां पे now D A by D R is equal to zero कर देता हूं, तो ये हो गया two pi r minus pi by two को, अ, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये होगा twenty five pi by two, and इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा plus pi square r by two is equals to zero. अब देखो इन तीनों में पाई कॉमन है, हटा देता हूं मैं, तो ये हो गया two r minus twenty five by two plus pi r by two is equal to, जो पाई हमने कॉमन निकाला था उसको जीरो के जीरो डिवाइडेड बाई कर देता हूं तो जीरो। अब क्या करो कि ये आर वाले टर्म्स को इधर ही रखो, pi r by two is equal to, इसको अपोजिट शिफ्ट कर देता हूं तो ये हो जाएगा positive twenty five by two, ठीक है। इधर एलसीएम ले लेता हूं तो टू हो गया, ये हो गया four r minus pi r is equal to twenty five by two, ये दोनों टू डेनोमिनेटर के कैंसिल हो जाएंगे। इधर आर कॉमन ले लो तो ये हो गया फोर कहीं कुछ गलती कर रहा हूं मैं, सॉरी, ये प्लस होगा, ये प्लस होगा, प्लस, आ, यहाँ पे बचेगा pi is equal to 25। यहाँ पे, आ, पाई की वैल्यू डाल दीजिए तो 4 plus twenty two by seven is equal to 25। Therefore r is equal to seven four जा twenty eight, twenty eight plus twenty two is fifty, fifty by seven is equal to 25। Therefore r is equal to 25 into seven by fifty, ये कैंसिल हो जाएगा तो आर हमारा निकल गया यहाँ पे r is equal to seven by two. R की वैल्यू हमारी निकल गई। अब देखो, अब हमें चेक करना है कि क्या ये कंबाइंड एरिया जो है वो मिनिमाइज हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हमें सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव निकालना पड़ेगा। तो by second derivative test, by second derivative test check करते हैं। ये हमारा, अ, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है, इसको डिफरेंशिएट करो तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो d square A upon d r square is equal to two pi r का differentiation with respect to r two pi होगा, तो two pi minus pi by two तो कोफिशिएंट ही है, 25 का डिफरेंशिएशन 0 होगा और माइनस पाई आर का डिफरेंशिएशन माइनस पाई होगा। It is equal to two pi और minus into minus plus, plus two pi, sorry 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 plus ये हो जाएगा pi square by two. Now you can see this is greater than 0 अगर आप पाई की वैल्यू लेते हैं, मतलब क्लियर है यहां पे कि therefore area is minimum when r is equal to seven by two centimetre, sorry metre, क्योंकि यूनिट यहां मीटर में दिया हुआ है, सेवन बाई टू मीटर। अगर आर की वैल्यू आप सेवन बाई टू लेते हैं तो एरिया क्या होगा यहां पे मिनिमम होगा। अब हम लेंथ ऑफ वायर पार्ट निकालना है तो ये निकाल दो, therefore length of wire bent in the shape of circle is equal to क्या होगा, टू पाई आर, सर्कल का circumference two pi r which is two into pi is twenty two by seven into r is equal to seven by two, seven से सेवन कैंसिल, टू से two cancel, it is twenty two metre. ये हो गया सर्कुलर पार्ट में जो बेंट हुआ है। Therefore length of remaining wire क्या होगा, length of remaining wire bent in the shape of, bent in the shape of a square is, इसको माइनस कर लो 50 में से 50 मीटर का वायर है, 22 मीटर का सर्कुलर पार्ट है, तो बाकी का 28 मीटर जो होगा वो आपका, अ, स्क्वायर शेप में बेंट किया गया है। ठीक है, ये दोनों वैल्यूज निकल गए। हमसे क्वेश्चन भी यही पूछा गया था, find the length of each piece. ठीक है ना, दोनों निकल गया, एक 22 मीटर का था पार्ट और दूसरा पार्ट 28 मीटर का था। This question is very important for examination purpose. ठीक है।